हर हर महादेव, आप सभी को प्यार भरे राम राम। सिद्धि का स्वरूप कहना कैसा होना चाहिए? हर कोई कहता है कि सिद्धि का स्वरूप यानी सिद्धि की कोई भी सिद्धि कर रहे हैं, तंत्र मंत्र जो कोई भी आप सिद्धि कर रहे हैं तो उसका एक स्वरूप होना चाहिए, यानी उसका प्रतिरूप। आप किसकी सिद्धि कर रहे हैं ये आपको समझ में आना चाहिए कि आप जिससे भी शक्ति की साधना कर रहे हैं, जिस भी शक्ति की सिद्धि करना चाहते हैं, जिस भी मंत्र का सिद्धि करना चाहते हैं, तो उसके बारे में आपका स्वरूप कैसा है, उनके प्रति आप उनको किस प्रकार से सिद्ध कर रहे हैं, आपके दिमाग में आपके माइंडली तौर पर प्रतिरूप है या नहीं है, उसका स्वरूप है या नहीं है, तो इस विषय में आज आपको समझाएंगे। आपसे निवेदन है, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भगवान भोलेनाथ के नाम पर कर दीजिएगा। जय भोलेनाथ। सिद्धि सिद्धियाँ किसी भी शक्तियों की होती हैं, मंत्रों की होती हैं, तो आपको ये समझ में होना चाहिए कि जिसकी भी सिद्धि करना चाह रहे हैं वो अपने दिमाग में उसका प्रतिरूप बन रहा है या नहीं बन रहा है। मान लीजिए आप भैरव की साधना करना चाहते हैं, भगवान शिव की साधना करना चाहते हैं, हनुमान जी की करना चाहते हैं, या और कोई यक्षिणी, जिन, jinnat जो कोई भी है, जिसकी भी आप साधना करना चाहते हैं, तो उसका प्रतिरूप है वो आपके माइंड में होना चाहिए, तब जाके आपका ध्यान है वो उस शक्ति से जुड़ेगा। हर बार मैं यही कहता हूँ कि आपका जब तक ध्यान उस शक्ति से कनेक्टिविटी के तौर पर नहीं जुड़ेगा तब तक वो शक्ति है आपसे आकर्षित नहीं होगी। आपके प्रति आकर्षित करना पड़ेगा। साधक को उस शक्ति के शक्ति को अपने प्रति आकर्षित करना पड़ेगा। उसके लिए कई सारे नियम होते हैं, कई सारे हवन क्रियाएं की जाती है, कई सारे भोग लगाए जाते हैं, लेकिन जब साधक की मानसिक तौर पर उसका प्रतिरूप, प्रतिबिंब, इसका जो मतलब छाया चित्र है वो अपने दिमाग में नहीं है, तो वो शक्ति आकर्षित नहीं होगी। आप कितना भी कुछ भी भोग लगाओ, वो करो, मंत्र जप करो, लेकिन आपका माइंडली तौर पर आप कहीं और घूम रहे हैं। आप माला जपते जपते बीच में जैसे किसी का फ़ोन आ गया तो वो फ़ोन उठाने लग गया, या माला जपते जपते और किसी को पुकार रहे, या माला जपते जपते आप किसी मार्केट में घूम रहे हैं, ऐसा आपका माइंड चल रहा है, तो वो आपका सिद्धि का प्रतिरूप नहीं है। वो सिद्धियाँ बड़ी मुश्किल से मिलती है फिर। इसलिए समझना चाहिए कि सिद्धि का कोई है तो उसका प्रतिरूप अपने दिमाग में पहले बैठाना ज़रूरी है। जब उसका प्रतिरूप बैठाएंगे, जैसे मान लीजिए आप किसी इंसान का नाम ले रहे हैं तो जैसे उसका नाम लेंगे तो उसको आप पहचान लेंगे कि हाँ ये वही है, उसका प्रतिरूप आपके सामने आ जाएगा, मतलब बिना देखे ही माइंडली तौर पर, और सामने आते ही पहचान लेंगे कि हाँ ये वही है। तो बस वैसे ही शक्तियों का भी प्रतिरूप, आप जिसका भी मंत्र जप कर रहे हैं उसका प्रतिरूप, अगर मान लीजिए आपके पास में कोई फोटो है या नहीं है, तो आप उसको माइंडली तौर पर तो उस मंत्र को तो आप प्रति प्रतिबिंब कर सकते हैं, उसका प्रतिरूप, उसका छाया चित्र तो अपने दिमाग में बना सकते हैं कि ये ये है, तो वो शक्ति है वो आकर्षित होती है। तभी आपका ध्यान है उस शक्ति पर लगेगा। जब आपका दिमाग में उसका कोई चित्र नहीं बन रहा है, उसका कोई चिंतन नहीं बन रहा है, तो बिना चिंतन के, बिना चित्र के वो शक्ति आकर्षित होना बहुत मुश्किल है। केवल आप मंत्र जप करके दो घंटे पाँच घंटे खराब करेंगे, उससे बेहतर है कि आप ध्यान लगाइएगा, तभी वो शक्ति सिद्ध होगी। बिना ध्यान के कुछ भी ज्ञान नहीं होता है, इस बात को समझिएगा। आप ध्यान लगाइएगा, मेडिटेशन कीजिएगा। अगर आपका संतुलन सही नहीं है माइंडली तौर पर तो आप मेडिटेशन कीजिएगा, कुछ दिन मेडिटेशन कीजिएगा, श्वास प्रक्रिया पर ध्यान दीजिएगा। धीरे धीरे आपका योग प्रबल है वो बढ़ना चाहिए, योग क्रियाएं हैं वो बढ़नी चाहिए। जब शारीरिक तौर पर योग की क्रियाएं हैं वो बढ़ेगी तब जाके ही अपना आगे से आगे उसका विस्तार होगा, साधनाओं में, शक्तियों में, मंत्र सिद्धि में, ये सारे ही आगे से आगे बढ़ते रहेंगे। इसलिए मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि आप जो भी मंत्र जप कर रहे हैं, जिस भी शक्ति का कर रहे हैं, मान लीजिए आप हिंदू धर्म में तो हर शक्ति के कोई ना कोई फोटो मिल जाता है, कोई ना कोई प्रतिरूप मिल जाता है, शायद देखा है किसी ने, नहीं देखा है, लेकिन उसका प्रतिबिंब आपके सामने होता है, तो वो आप माइंडली तौर पर उसको आप बना लीजिएगा, फिर उस शक्ति का साधना कीजिएगा, या जो मंत्र है उस मंत्र को आप माइंड में फिट कर दीजिएगा कि ये मंत्र है, जब भी आप कभी भी बोले तो वो मंत्र भूलना नहीं चाहिए, आपके मानसिक चिंतन के तौर पर वो मंत्र चलना चाहिए, तो आपको सिद्धि मिल जाएगी। आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हर हर महादेव, जय श्री महाकाल, हर हर।